नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, आज हम लोग UGC NET JRF इतिहास के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं और आज हम लोग लगभग 100 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। 100 से ज़्यादा भी हो सकता है, दो चार क्वेश्चन ज़्यादा हो सकता है। तो ये सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं और पढ़ाने का तरीका मेरा जानते हैं कि मैं सिर्फ एक ही ऑप्शन लेता हूँ जो सही होता है, क्योंकि अब यहाँ पे आपको चार ऑप्शन बताने का कोई मतलब नहीं है। बाकी मैं व्याख्या कर देता हूँ। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित ब्रह्म समाज किसका उत्तरवर्ती था? तो आत्मीय सभा का उत्तरवर्ती था। अब ये तो हो गया प्रश्न और उत्तर आपका। अब ये जो व्याख्या दी हुई है, ये जो तीन ऑप्शन और रहते हैं उनकी व्याख्या दी हुई है, तो इसको भी आप लोग साथ में जानते रहिए। जैसे पश्चिमी घाट के रहने वाले रामोसी जनजाति के लोग मराठा सेना और पुलिस के अधीनस्थ कर्मचारी थे। तो ये प्रश्न पूछा था कि मराठा सेना और पुलिस के अधीनस्थ कर्मचारी किस जनजाति के लोग थे? तो रामोसी जनजाति के। ये अलग से मैंने इसमें ऐड कर दिया ताकि आपको ये भी ध्यान में रहे। फिर और क्या याद कीजिए आप, इसके बाद आप ये ध्यान में रखिए, राजा राम मोहन राय का पहला ग्रंथ फारसी भाषा में प्रकाशित हुआ था 1809 में, और उस ग्रंथ का नाम था तोहफत उल मुहद्दीन, मुहाउद्दीन। तोहफत उल मुहाउद्दीन, इसका मतलब होता है एकेश्वरवादियों का उपहार। तो ये 1809 में प्रकाशित हुआ था और राजा राम मोहन राय का पहला ग्रंथ था जो कि फारसी भाषा में प्रकाशित हुआ था। फिर है लेनी रेफरेंस्टॉल की film Triumph of the Will किससे संबंधित है? लेनी रेफेंस्टॉल की film Triumph of the Will किससे संबंधित है? तो ये नाजी प्रचार, आपने सुना होगा जर्मनी में नाजीवाद, हिटलर के समय, ये एक विचारधारा है। नाजीवाद जर्मनी में था, फांसीवाद इटली में था। तो नाजी के प्रचार के लिए फिल्म बनाई गई थी ट्रायम्फ ऑफ the will. कब बनी थी? 1935 में बनी थी। जर्मन नाजी प्रचार फिल्म है। लेनी रेफेंस्टॉल इसके निर्देशक तथा संपादक थे और इनकी अन्य फिल्म ओलंपिया है और यह भी नाजी प्रचार से संबंधित है। तो हो सकता है अगली बार आपसे ओलंपिया पूछ ले कि ओलंपिया किससे संबंधित है, तो नाजी प्रचार से संबंधित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने यह कहा था कि काल्पनिक कृतियों के रूप में इतिहासकार की कृति और उपन्यासकार की कृति भिन्न नहीं होती है? वह जहाँ भिन्न होते हैं वह यह है कि इतिहासकार के वर्णन का अर्थ सच होने से है। यह कथन किसने कहा था? आर जी कॉलिंगवुड ने कहा था। इनकी प्रमुख कृति कौन सी है? द प्रिंसिपल ऑफ आर्ट और द आइडिया ऑफ हिस्ट्री.
तो द आइडिया ऑफ हिस्ट्री 1946 में प्रकाशित हुई थी और द प्रिंसिपल ऑफ आर्ट 1938 में। ये दोनों पुस्तकें आर जी कॉलिंगवुड की है और इनका एक कथन याद रखिएगा। फिर है हेरोडोटस का जन्म कहाँ हुआ था, ये भी पूछा गया था। तो ग्रीक शहर हेलिकार्नासस, हेलिकार्नासस में हुआ था, जो यूनान में स्थित है। यूनान यानी कि ग्रीक। इनका जन्म लगभग चार सौ पचासी ईसा पूर्व में हुआ था। इन्होंने हिस्टोरिया, सॉरी, हिस्टोरिका नामक ग्रंथ की रचना की पाँचवीं सदी ईसा पूर्व में। ये भी पूछा गया कि हिस्टोरिका नामक ग्रंथ की रचना की किसने की, तो हेरोडोटस ने की थी पाँचवीं सदी ईसा पूर्व में। और इसमें, इस पुस्तक में भारत और फारस यानी फारस मतलब ईरान के संबंधों का वर्णन मिलता है। किसने कहा था कि इतिहास का पुनर्लेखन किया जाना चाहिए? पुनर्लेखन मतलब फिर से लिखा जाना चाहिए, क्योंकि इतिहास कारणों या पूर्व वृत्तों के वे धागे हैं जिनमें हमारी रुचि होती है। ये कहा था Oliver Wendell Holmes junior. Oliver Wendell Holmes junior ने कथन कहा था। फिर है 1800, ये देखिए क्वेश्चन आ गया जो मैंने अभी आपको पीछे रेफरेंस दिया था, व्याख्या बताया था, वो आ गया। 1831 में रामोसी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? उमाजी राजे ने किया था और पश्चिमी घाट के रहने वाले थे ये रामोसी जनजाति के लोग, मराठा सेना और पुलिस के अधीनस्थ कर्मचारी थे। तो इसका नेतृत्व किसने किया था रामोसी विद्रोह का? उमाजी राजे ने। कब हुआ था? 1831 में। इसको आपको याद रखना है। फिर उपयोगितावाद के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? उपयोगितावाद के सिद्धांत का प्रतिपादक कौन था? John Stuart Mill. और इसकी पुस्तकें कौन-कौन सी हैं? On liberty, a system of logic, the subjection of women और यूटिलिटेरियनिज्म, ये इनकी पुस्तकें हैं। तीन चार पुस्तकें हैं, इसको भी आपको याद रखना है। और उपयोगितावाद के जनक या प्रतिपादक भी जॉन स्टुअर्ट मिल थे। फिर है अगला क्वेश्चन, दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ पंचानवे में किस आयोग के समक्ष भारत से धन निष्कासन के मामले को प्रस्तुत किया था? वेल्बी आयोग। वेल्बी आयोग धन निष्कासन से संबंधित था। इसमें इन मतलब इसी आयोग के सामने जो है कि अपनी बात रखी थी दादा भाई नौरोजी ने और धन निष्कासन का जो सिद्धांत था उसको प्रस्तुत किया था। वेल्बी आयोग ब्रिटिश सरकार द्वारा गठित भारत के व्यय पर प्रशासन पर रॉयल कमीशन था, यानी भारत में कितना आय होता है, कितना व्यय होता है, इस पर जो है वेल्बी आयोग आया था इसकी जांच करने के लिए। इस आयोग में वेल्बी चमन तथा टी आर बुकानन संसदीय प्रतिनिधि के रूप में तथा दादा भाई नौरोजी, विलियम वेडरबर्न एवं विलियम एस केन भारतीय हितों के प्रतिनिधि के रूप में सदस्य थे।
फिर है 1770 और 1780 के दशक के अंतिम वर्षों में खतबंदी विनियमन किस से संबंधित है? यहाँ किससे होगा, किससे संबंधित है? तो भारतीय दस्तकारों को उनके उत्पाद व अनन्य रूप से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बिक्री करने के लिए बाधित करते थे। ध्यान से समझिए, भारतीय दस्तकार यानी कि जो भारतीय दस्तकार होते थे, जो यहाँ छोटी छोटी वस्तुएं बनाते थे हाथ से, उनके उत्पादों को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी बिक्री करने के लिए बाध्य करती थी, यानी अपने दामों पर। जितनी दाम, जितने मूल्य ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी तय करती थी, उसी दाम में भारतीय दस्तकारों को अपना उत्पाद बेचना पड़ता था। इसके लिए बाध्य करता था ये विनियमन जो सत्रह सौ सत्तर और अस्सी के दशक के बीच में आया था। एस्तादो द इंडिया किस नाम से लोकप्रिय है? तो इसको हम लोग पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी भी कहते हैं। एस्तादो द इंडिया कंपनी को पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी भी कहते हैं। अब यहाँ आप देख लीजिए, ये यूरोपियों के आने का क्रम है भारत में। सबसे पहले कौन आया? सॉरी, ये आने का क्रम नहीं है। देखिए, आने के क्रम में और जो है कि आ, आप कह सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी या जितनी भी कंपनियां थी उनके स्थापित होने के क्रम में दोनों में अंतर है। सबसे पहले आए थे पुर्तगाली, ये तो सही है, पुर्तगाली सबसे पहले आए थे चौदह सौ अट्ठानवे में और इनकी कंपनी भी इसी वर्ष स्थापित हुई थी। लेकिन अगर आने की बात करें तो दूसरे नंबर पे डच आए थे, ब्रिटिश आए थे तीसरे नंबर पे। लेकिन देखिए ध्यान से सुनिए, पहले आ, आए पुर्तगाली, फिर आए डच, फिर आए ब्रिटिश और फिर डेनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश आते गए। लेकिन अगर हम कंपनी स्थापित करने की बात करें तो पुर्तगालियों की पहले स्थापित हुई, फिर उसके बाद में ब्रिटिश की कंपनी स्थापित हो गई, यानी British East India company Dutch से पहले स्थापित हुई है। डच की स्थापित हुई है 1602 में और ब्रिटिश की स्थापित हुई है 1599 में। जबकि आने की बात करें तो डच पहले आ गए हैं, डच आए हैं पंद्रह सौ पंचानवे छियानवे के आसपास और ब्रिटिश आए हैं 1600 ईस्वी के आसपास। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी स्थापित पहले हुई है लेकिन भारत में आई है बाद में। बाकी डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1616 में स्थापित हुई और फ्रांस ईस्ट इंडिया कंपनी 1664 में, स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1731 में। तो दोनों को आपको ध्यान में रखना है, थोड़ा सा अंतर हो जाता है आने के क्रम में और स्थापित होने के क्रम में। कौन अस्पृश्यता पर उन्नीस सौ उनतीस की कांग्रेस उपसमिति का अध्यक्ष था? मदन मोहन मालवीय। अस्पृश्यता पर यानी छुआछूत पर उन्नीस सौ उनतीस में जो सम्मेलन आयोजित किया गया, जो समिति बुलाई गई, उस समिति के अध्यक्ष थे मदन मोहन मालवीय। देखिए, उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस कार्य समिति ने अपनी दिल्ली बैठक में अस्पृश्यता विरोधी उप समिति बनाया, जिसके अध्यक्ष पंडित मदन मोहन मालवीय तथा सचिव कौन थे? जमुनालाल बजाज।
1880 के दशक की किस संस्था से फर्ग्यूसन कॉलेज को विकसित किया गया था? तो new English school. New English school जो है यही आगे चलकर फर्ग्यूसन कॉलेज बना था। अब देखिए 1880 के दशक में बाल गंगाधर तिलक, विष्णु शास्त्री चिपलूनकर तथा गोपाल गणेश आगरकर ने मिलकर भारतीय शिक्षा के लिए पुणे में, पुणे मतलब पूना में न्यू इंग्लिश स्कूल खोला। किसने किसने? बाल गंगाधर तिलक और विष्णु शास्त्री चिपलूनकर और गोपाल गणेश आगरकर, इन तीनों ने मिलकर 1880 में न्यू इंग्लिश स्कूल खोला था। कहाँ? पूना में। तथा अठारह सौ चौरासी में डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी का गठन किया। ये भी पूछा गया है, डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी का गठन कब किया गया है? अठारह सौ चौरासी में। अठारह सौ पचासी में फर्ग्यूसन कॉलेज की स्थापना की गई इसी के आधार पर। इस कॉलेज का उद्घाटन एल्फिंस्टन कॉलेज के प्रिंसिपल विलियम वर्ड्सवर्थ ने किया। जेम्स फर्ग्यूसन बॉम्बे के तत्कालीन गवर्नर थे। ये जो फर्ग्यूसन कॉलेज खोला गया है किसके नाम पर? जेम्स फर्ग्यूसन के नाम पर खोला गया है और ये बॉम्बे के तत्कालीन गवर्नर थे। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने किस रियासत के विलय को राज्य हड़प सिद्धांत के आधार पर मंजूरी को रोक दिया था? करौली। करौली रियासत जो राजस्थान में थी, यहाँ के राजा नरसिंह पाल के अठारह सौ बावन में मृत्यु हो गई थी। तो कहा जाता है करौली को अंग्रेज़ों ने हड़प लिया था। बाद में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने कहा कि यहाँ पे हड़प सिद्धांत लागू नहीं होता, तो उसको वापस कर दिया गया था। तो यानी मंजूरी वापस कर दी गई थी, रोक ली गई थी। किसने लिखा है कि समय बहुमूल्य है और अपरिवर्तनीय है? ये अबुल फजल ने लिखा है। अब देखिए, अकबर के पुत्र सलीम ने, सलीम कौन था? जहांगीर। अकबर के पुत्र सलीम ने कट्टरपंथियों से मिलकर बुंदेलखंड के वीर सिंह देव द्वारा अबुल फजल की हत्या करवा दी। तो ये भी पूछा जा सकता है कि अबुल फजल की हत्या किसने की और किसने करवाई? तो सलीम ने यानी जहांगीर ने करवाई थी। किसके द्वारा? बुंदेलखंड के वीर सिंह देव द्वारा। अकबर के आदेश से अबुल फजल ने अकबरनामा लिखने का कार्य शुरू किया था। सात वर्षों की कड़ी मेहनत के बाद पंद्रह सौ छियानवे सत्तानवे में इसे पूरा कर लिया। तीन भागों में विभाजित थी, तीसरा भाग आईन अकबरी कहलाता है। तो अकबरनामा का तीसरा भाग आईन अकबरी कह, कहलाता है। अंबर का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ उनचास में अगस्त में हुआ था, द्वितीय कर्नाटक युद्ध के समय। द्वितीय कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ उनचास से चौवन के मध्य हुआ। मुजफ्फर जंग और चंदा साहब ने फ्रांसीसियों की सहायता से अगस्त सत्रह सौ उनचास में अनवरुद्दीन को अंबर के युद्ध में हरा दिया।
तो फ्रांसीसी की तरफ से कौन कौन थे? मुजफ्फर जंग, चंदा साहब, और अंग्रेज़ों की तरफ से थे अनवरुद्दीन और नासिर जंग। तो दोनों हार गए थे, नासिर जंग भी हार जाता है, मुजफ्फर और अनवरुद्दीन भी हार जाता है। अनवरुद्दीन अगस्त सत्रह सौ उनचास में हार जाता है और मारा भी जाता है अंबर के युद्ध में। भारत में कुएं से जल निकालने की दो विधियों का विवरण किस ग्रंथ में मिलता है? बाबरनामा में। ये प्रश्न पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। कुएं से जल निकालने की दो विधियों का विवरण किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये बाबरनामा जो है बाबर की आत्मकथा है, उसी में इसका उल्लेख मिलता है। कियारी और गियक नामक नवपाषाणकालीन स्थल किस जगह पर अवस्थित हैं? ये लद्दाख में है। कियारी और गियक नवपाषाणकालीन स्थल हैं, लद्दाख में अवस्थित हैं। राजस्थान में अवस्थित कौन से स्थल से 2000 ईसा पूर्व के लगभग सूखापन यानी शुष्कता के आरंभ का प्रमाण प्राप्त होता है? तो ये लूनकर सर, लूनकरनसर, लूनकरनसल एक झील है राजस्थान के बीकानेर जिले में स्थित है। यहाँ से शुष्कता के साक्ष्य मिले हैं। किस साम्राज्य के अंतर्गत सैनिक सेवा के समर्थन हेतु गांव से राजस्व कार्य अर्थात सरंजाम एक लोकप्रिय प्रथा थी? मराठा साम्राज्य। सरंजाम जो है, सरंजाम प्रथा कहाँ विकसित थी? मराठा साम्राज्य में। आरंभिक आधुनिक काल में उम्मल के रूप में किसे जाना जाता था? सर कर संग्राहक। यह व्यवस्था मद्रास यानी पांडिचेरी में लागू थी, तो इसे ही उम्मल कहा जाता है। उम्मल का मतलब होता है कर संग्राहक, यानी कि कर को संग्रह करने वाला, इकट्ठा करने वाला। अगला प्रश्न है, किसने लिखा है कि उसके यानी लाल कुंवर के लिए नूरजहां के समय को पुनर्जीवित किया गया और उसके नाम से सिक्के जारी किए? ये हादी कमवार खान ने लिखा है। लाल कुंवर, यहाँ कुंवर होगा, लाल कुंवर जो कि एक नाचने वाली स्त्री थी, जहांदार के गद्दी पर बैठने के बाद वह रानी बन गई। जहांदार शाह पर उसकी प्रेमिका लाल लाल कुंवर का काफ़ी प्रभाव था। तो ये जहांदार एक मुगल शासक था, जहांदार उत्तरवर्ती मुगल शासक था, औरंगजेब के बाद बना था। तो जहांदार शाह की जो पत्नी थी, या हम कहें जो उसकी रानी थी, वही लाल कुंवर थी। पहले नाचने गाने वाली होती थी, लेकिन जहांदार शाह इस पर फिदा हो गया, तो उसने जो है इससे शादी कर ली।
किस भारतीय फैक्ट्री अधिनियम के अंतर्गत सभी श्रमिकों को साप्ताहिक अवकाश प्रदान किया गया? तो भारतीय फैक्ट्री अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे के तहत। इस समय भारत के वायसराय लॉर्ड लैंसडाउन थे। इस अधिनियम के कुछ अन्य प्रावधान हैं, यानी जो फैक्ट कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे में है, इसके प्रावधान कुछ हैं, जैसे नौ वर्ष से कम उम्र वाले बच्चों से श्रम लेना निषिद्ध कर दिया गया इस अधिनियम के तहत। जो नौ वर्ष से कम उम्र के बच्चे हैं उनसे काम नहीं लिया जाएगा। और कहा गया दूसरा कि नौ वर्ष से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों से प्रतिदिन सात घंटे ही श्रम लिया जा सकता है, यानी सात घंटे काम करेंगे, उससे ज़्यादा नहीं। महिला श्रमिकों से मात्र ग्यारह घंटे काम लिया जाएगा, ये भी निश्चित किया गया। महिला और शिशु श्रमिकों को रात में आठ बजे से सुबह पाँच बजे के बीच काम पर लगाना निषिद्ध कर दिया गया, रोक दिया गया। तो ये प्रथम कारखाना अधिनियम था, या इसको आप भारतीय फैक्ट्री अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे भी कह सकते हैं। किस युद्ध के बाद प्रख्यात हीरा कोहिनूर ब्रिटिश मुकुट को समर्पित कर दिया गया? तो ये द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के दौरान हुआ था। अठारह सौ अड़तालीस उनचास में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध हुआ और इसमें जो है कि राजा दिलीप सिंह से कोहिनूर हीरा किसने प्राप्त किया था? लॉर्ड डलहौजी ने, यानी ब्रिटिश मुकुट को समर्पित कर दिया गया। तो ये युद्ध याद रखिएगा, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध अठारह सौ अड़तालीस उनचास में हुआ था। बाकी और आप ये सब भी याद रखिए कि प्रथम आंग्ल सिख युद्ध कब हुआ था, तो पैंतालीस छियालीस में हुआ था। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध उनतालीस बयालीस में हुआ था, यानी अठारह सौ उनतालीस से लेकर अठारह सौ बयालीस के बीच। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ अठहत्तर से अठारह सौ अस्सी तक। तो ये डेट वगैरह भी याद रखिएगा। किसने Gandhi ji leadership and the Congress Socialist Party शीर्षक से निबंध लिखा है? जयप्रकाश नारायण ने। इन्होंने लिखा है Gandhi ji leadership and the Congress Socialist Party, इस नाम से इन्होंने निबंध लिखा है। यहाँ उस नहीं, यहाँ उस होगा, उसे नहीं। उस अभिलेख का नाम बताइए जो पूजा शिला प्रकार की रचना या निर्माण से संबंधित है, तो उसे बोलते हैं घोसुंडी अभिलेख। द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व का संस्कृत भाषा और ब्राह्मी लिपि वाला हाथी बाड़ा घोसुंडी अभिलेख राजस्थान के चित्तौड़गढ़ से प्राप्त हुआ है। तो ये इसका पूरा नाम क्या है? हाथी बाड़ा घोसुंडी अभिलेख राजस्थान के चित्तौड़ से प्राप्त हुआ है। संस्कृत भाषा में है। ब्राह्मी कौन सी है? वो सॉरी लिपि कौन सी है? ब्राह्मी।
किसने इस बात का पर्यवेक्षण किया है कि जब अकबर मिर्जा हाकिम के विद्रोह का दमन करने के अभियान हेतु तो काबुल की ओर गया तो उसने अपनी माँ हमीदा बानो को दिल्ली सूबे का प्रभारी नियुक्त किया था? तो ये एक यात्री था एंथनी मॉन्सरेट, इसका पूरा नाम है फादर एंथनी मॉन्सरेट, इसी ने इस बात का वर्णन किया है। तो मिर्जा हाकिम जो था अकबर का एक प्रकार से सौतेला भाई था, तो उसने विद्रोह कर दिया था काबुल में, तो उसी को दबाने के लिए, विद्रोह का दमन करने के लिए अकबर गया था और अपनी माता जी को हमीदा बानो बेगम को दिल्ली का एक प्रकार से प्रभारी नियुक्त करके गया था। तो ये बात फादर एंथनी मॉन्सरेट ने कही है। और ये भी याद रखिए कि अकबर के समय जब मतलब अकबर गया था विद्रोह का दमन करने के लिए तो उसके साथ में ये यात्री भी था, यानी मॉन्सरेट खुद अकबर के साथ में गया था, तभी उसने वर्णन किया है इस चीज़ का। जनवरी सत्रह सौ इक्यावन में किस सेना नायक के नेतृत्व में फ्रांसीसी सेना मुजफ्फर जंग के साथ आई थी? कैप्टन बुस्सी के नेतृत्व में। मैला ढोने वालों की 1928 की हड़ताल के एक प्रमुख के रूप में किसको धनगरमा की उपाधि दी गई थी? तो प्रभावती दास गुप्ता को धनगरमा की उपाधि दी गई थी। मैला ढोने वालों को की 1928 में हड़ताल के एक प्रमुख के रूप में प्रभावती दास को धनगरमा की उपाधि दी गई थी। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध जो कि 1824 से 26 के मध्य हुआ, इसका तात्कालिक कारण क्या था? तो एक ब्रिटिश संरक्षित राज्य के रूप में चाचर की स्थापना। चाचर एक स्थान का नाम है। 24 फरवरी 1824 को गवर्नर जनरल लॉर्ड एमहर्स्ट ने युद्ध की घोषणा कर दी और 24 फरवरी 1826 को यानी दो वर्ष बाद यांडबू की संधि के द्वारा ये प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध समाप्त होता है। तो यांडबू की संधि कब हुई थी? 24 फरवरी 1826 को, ये याद रखना। राजपुर और द्वारका नगर निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? कंबोज। ये कंबोज एक पहले महाजनपद हुआ करता था। कंबोज प्राचीन काल में एक महाजनपद था जिसकी राजधानी राजपुर अथवा हाटक थी। यह गांधार का पड़ोसी राज था। गांधार भी एक महाजनपद था। ऐतरेय और शतपथ ब्राह्मण में किस राजा के नाम का उल्लेख मिलता है जिन्होंने इंद्र महाभिषेक के साथ अश्वमेध यज्ञ करवाया था? तो राजा का नाम क्या था? पर। ऐतरेय और शतपथ ब्राह्मण में पर नाम के एक राजा का उल्लेख मिलता है जिसने इंद्र महाभिषेक के साथ अश्वमेध यज्ञ करवाया था। ऐतरेय शतपथ ब्राह्मण में पर राजा के नाम का उल्लेख मिलता है जिन्होंने इंद्र महाभिषेक के साथ अश्वमेध यज्ञ करवाया था। शतपथ ब्राह्मण के प्रवचनकर्ता वाजसनेय याज्ञवल्क्य हैं।
यह सबसे महत्वपूर्ण तथा विशाल ब्राह्मण ग्रंथ है। इसको लघु वेद भी कहा जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, ये जो शतपथ ब्राह्मण है ये बहुत ही महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा ब्राह्मण ग्रंथ है, इस, इसलिए इसको लघु वेद भी कहते हैं। प्रवचनकर्ता इसके कौन थे? वाजसनेयी याज्ञवल्क्य। प्रबोध चंद्रोदय नामक ग्रंथ के लेखक कौन है? कृष्ण मिश्र। यह एक संस्कृत नाटक है। चंदेल राजवंश के शासक कीर्तिवर्मन की राज्यसभा में प्रसिद्ध राजकवि कृष्ण मिश्र रहते थे। तो ये भी पूछ सकता है कृष्ण मिश्र किसके राज्यसभा में रहते थे? तो एक चंदेल वंश के राजा थे कीर्तिवर्मन, जिन्होंने 1060 से 1100 ईस्वी के मध्य शासन किया। और इसी चंदेल राजवंश के राजा कीर्तिवर्मन के दरबार में रहते थे राजकवि कृष्ण मिश्र, जिन्होंने प्रबोध चंद्रोदय की रचना की है। घाघरा, इसी को आप घग्गर भी कह सकते हैं। ये देखिए, ये जो आज घाघरा बहती है उत्तर प्रदेश में, वो नदी नहीं, ये घाघरा या घग्गर ये सरस्वती का आधुनिक नाम है। इसको आज हम लोग घग्गर बोलते हैं, पहले इसी को सरस्वती माना जाता था। तो घग्गर हाकरा नदी तंत्र का किसके द्वारा अध्ययन किया गया? C F Oldham. औरंगजेब के शासनकाल में किस कुलीन राजपूत को, ये थोड़ा सा यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यहाँ होना चाहिए सात हजार, सात हजार और फिर सात हजार, यानी सात हजार भागे सात हजार का मनसब दिया गया था। तो ये मिर्जा राजा जय सिंह था, इनको सात हज़ार का मनसब दिया गया था। तो यहाँ भी सात हज़ार होगा और यहाँ भी सात हज़ार होगा, दोनों तरफ सात हज़ार होगा। लंकावतार किससे संबंधित है? वैपुल सूत्र से, ये एक सूत्र ग्रंथ है। चर्या पिटक किसका एक संग्रह है? तो ये पैंतीस जातकों का एक संग्रह है। जातक कथाएं होती है ना, तो पद्य में रचित पैंतीस जातकों का एक संग्रह है। ये सब बुद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ है। धम्मपद, थेर गाथा, थेरी गाथा तथा जातक ग्रंथ किस बौद्ध धर्म ग्रंथ समूह से संबंधित है? तो ये खुद्दक निकाय से संबंधित है। कौन सा ग्रंथ जैन परंपरा से संबंधित है? पौमचर्यम। आप देखिए वहाँ पे चार ऑप्शन रहेंगे, मैं यहाँ एक ही ऑप्शन दे रहा हूँ जो सही है। तो आपको ध्यान में रखना है पौमचर्यम जो है ये एक जैन ग्रंथ है और लिखा किसने है? जैन कवि थे स्वयंभू, इन्होंने इसको अपभ्रंश भाषा में लिखा है। यह ग्रंथ रामायण का जैन रूपांतरण है। पौमचर्यम क्या है? रामायण का ही एक जैन रूपांतरण है।
जैनियों ने राम को पौम की संज्ञा दी है। जैन लोग राम राम को क्या कहते हैं? पौम। और इसलिए पौमचरियम को हम लोग पद्मचरित भी कहते हैं, क्योंकि जैन लोग राम को पौम भी कहते हैं, पद्म भी कहते हैं। तो चाहे पौमचरियम कहिए चाहे पद्मचरित कहिए। गुप्त वंश के शासकों का पारिवारिक चिन्ह क्या था? गरुड़। अगला प्रश्न है, यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों की भूमिका के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी ये सारी यूरोपीय कंपनियां दी हुई हैं और उनसे संबंधित कुछ तथ्य हैं, आपको बताना है कौन सा सही है। 1605 में डचों ने अम्बोनिया के पुर्तगाली दुर्ग पर कब्जा किया। 1605 में डचों ने अम्बोनिया के पुर्तगाली दुर्ग पर कब्जा किया, ये बिल्कुल सही है, तो ए आपका सही होगा। बी है, 1606 में डचों ने 1606 में डचों ने मसूलीपट्टनम में एक फैक्ट्री स्थापित करने के लिए गोलकुंडा के शासक से फरमान प्रा, प्राप्त किया, ये भी सही है। डचों ने 1617 में सूरत में अपनी फैक्ट्री स्थापित की। डचों ने 1617 में सूरत में अपनी फैक्ट्री स्थापित की, ये भी सही है। फिर है डी देखिए, यानी ए बी सी आपका सही है, ए बी सी सही है। अब डी देख लेते हैं, अंग्रेजों ने सूरत में 1625 में पहले ही फैक्ट्री खोल दी थी, ये गलत है। सोलह सौ उनतालीस में डचों ने मलक्का पर कब्जा किया, ये भी गलत है। सोलह सौ उनतालीस में डचों ने मलक्का पर कब्जा किया, ये भी गलत है। अब इसके हम व्याख्या देख लेते हैं। देखिए, पुर्तगालियों के पश्चात भारत में डचों का आगमन हुआ, तो सबसे पहले कौन आए? पुर्तगाली आए, मैंने आपको बताया था वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानवे में आता है। फिर डच आते हैं, कौन सा डच आता है? कार्नेलिस डी हाउटमैन, ये एक डच था, ये पंद्रह सौ छियानवे में आता है। केप ऑफ गुड होप होते हुए, यानी दक्षिण अफ्रीका का जो दक्षिणी तट है वहाँ से होते हुए सुमात्रा तथा बांटेन पहुँचने वाला प्रथम डच नागरिक था। डचों ने मार्च 1602 में भारत से व्यापार करने के लिए डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की। तो देखिए, डच आते हैं पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से, लेकिन कंपनी बाद में स्थापित करते हैं, ये बात याद रखना। 1605 में मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित करते हैं, कौन? डच। सोलह सौ सोलह सौ छः में गोलकुंडा के शासक से फरमान प्राप्त करते हैं, ये भी सही है। 1617 में सूरत में अपनी फैक्ट्री स्थापित करते हैं, ये भी सही है। अब यहाँ देखिए, यहाँ डचो होगा। सोलह सौ उनतालीस में डचों ने गोवा का घेरा डाला और सोलह सौ इकतालीस में पुर्तगालियों से मलक्का पर कब्जा कर लिया। तो यहाँ वही चीज़ दी हुई थी कि डचों ने मलक्का पर अधिकार सोलह सौ उनतालीस में किया, गलत। कब किया था? सोलह सौ इकतालीस में।
सोलह सौ तिरपन में चिंसुरा और सोलह सौ अट्ठावन में श्रीलंका से पुर्तगालियों को निकाल दिया। किसने? डचों ने। अंग्रेजों ने 1611 में मसूलीपट्टनम में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की, जबकि 1613 में सूरत में अपना पहला स्थायी कारखाना खोला, यानी स्थायी फैक्ट्री स्थापित की। तो अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? 1611 में। कहाँ? मसूलीपट्टनम में। और स्थायी फैक्ट्री सूरत में 1613 में स्थापित की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सही है? वायु पुराण में वाकटक राजवंश के संस्थापक और उसके पुत्र प्रवीण के बारे में संकेत मिलता है। वायु पुराण जो है उसमें वाकटक राजवंश के संस्थापक और उसके पुत्र प्रवीण के बारे में संकेत मिलता है, ये कथन सही है। दूसरा कथन है, आरंभिक अभिलेखीय प्रलेखों में अभीरों को, एक वंश था, अभीर एक वंश था, अभीरों को पश्चिमी भारत में स्थित शक महाक्षत्रपों के सेनापति के रूप में दर्शाया गया है, ये भी सही है। फिर है, कौटिल्य रचित अर्थशास्त्र में उल्लेखित इक्ष्वाकु वंशीय शासक मदुरै नगर से शासन करते थे, ये गलत है। डी है, बोधि राजवंश उस क्षेत्र में विकसित हुआ जो कभी चेर राजवंश के अधिकार क्षेत्र में हुआ करता था, ये भी गलत है। महावंश में चोल शासक करिकाल का सिलोन पर आक्रमण का उल्लेख नहीं मिलता है, ये सही है। तो ए बी ई सही है आपका। फिर यहाँ व्याख्या दी हुई है, तो वाकटक राजवंश की स्थापना 255 ईस्वी में विंध्य शक्ति नामक व्यक्ति ने, व्यक्ति ने की थी। तो विंध्य शक्ति नामक व्यक्ति ने वाकटक राजवंश की स्थापना की थी दो हज़ार दो सौ पचपन ईसा पूर्व में, ईस्वी में। विंध्य शक्ति के पुत्र प्रवन प्रवरसेन, इसी को वायु पुराण में प्रवीण कहा गया है। प्रवरसेन को ही वायु पुराण में प्रवीण कहा गया है, इसका उल्लेख मिलता है वायु पुराण में। प्रवीण या प्रवीर वाकटक शासकों में सम्राट की उपाधि धारण करने वाला एकमात्र शासक था। पुराणों के अनुसार सातवाहनों के पश्चात दस आभीर शासक हुए। आभीर शासक। इक्ष्वाकुवंशीय शासकों की राजधानी नागार्जुन कोंडा थी या विजयपुरी। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि इक्ष्वाकु वंश के शासकों की राजधानी कहाँ थी? नागार्जुन कोंडा। निम्नलिखित में से कौन सही है, आपको यहाँ कथन दिए हुए हैं, आपको बताना है। पहला है, तंजौर स्थित बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण चोल शासकों द्वारा कराया गया था, ये सही है। फिर है, मंदिर की दीवारों पर चोल शासकों की चित्रकारी की गई है, ये भी सही है। त्रिपुरांतक शिव जी का एक अन्य नाम है, ये भी सही है। राजराजेश्वर मंदिर चोल राजवंश की कला के महान चरण का प्रतीक है, ये भी सही है। राज राजदेवी दुर्गा के भक्त थे, ये थोड़ा सा यहाँ पे मिसटाइप हो गया है। देखिए, ये दुर्गा देवी एक में होगा, राजराज अलग होगा। राजराज एक शासक था चोल वंश का, तो वो देवी दुर्गा का भक्त था, ये गलत है। अब देख लेते हैं, यहाँ देखिए राजराज प्रथम शिव का भक्त था, ना कि दुर्गा का। तंजौर स्थित बृहदेश्वर या राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण चोल शासक राजराज प्रथम ने करवाया था। यह मंदिर शिव को समर्पित है। इसका निर्माण काल 1003 से 1011 ईस्वी के मध्य है। फिर आपको जो है कि कथन दिए गए हैं, आपको बताना है। तो कथन और कारक वाले सवाल बहुत आते हैं और यहाँ से हमें जानकारी बहुत मिलती है। पहला कथन है, नागार्जुन कोंडा अभिलेख से वर्ष दो सौ अठहत्तर ईस्वी की तिथि प्राप्त होती है। नागार्जुन कोंडा अभिलेख है, उससे दो सौ अठहत्तर ईस्वी की तिथि प्राप्त होती है, सही है। दूसरा कथन, नागार्जुन कोंडा अभिलेख में देव परमदेव की छवि के प्रति समर्पण के भाव का उल्लेख है, ये भी सही है। आभीर शासक वशिष्ठीपुत्र वसुदेन वसुसेन देवी दुर्गा के भक्त थे, ये गलत है। नागार्जुन कोंडा अभिलेख सर्वोच्च शिखर का आदि पुरुष के रूप में उल्लेख करता है, ये सही है। नागार्जुन कोंडा अभिलेख ईश्वर को रूम्बर भव के रूप में वर्णित करता है, ये भी सही है। अब देखिए, इक्ष्वाकु वंश की स्थापना किसने की थी? शांति मूल ने की थी। कृष्णा गुंटूर क्षेत्र में इस वंश के शासक थे, ब्राह्मण मत के पोषक थे, किंतु उनकी रानियां बौद्ध धर्म की अनुयायी थी। आभीर वंश का संस्थापक ईश्वर सेन था। ये कुछ एक्स्ट्रा जानकारी मैंने ऐड कर दी है ताकि आपको याद रहे। तो आभीर वंश का संस्थापक कौन था? ईश्वर सेन था। ऐसा कौन सा वंश था जिस वंश के राजा तो ब्राह्मण मत के पोषक थे लेकिन रानियां बौद्ध धर्म की अनुयायी थी? तो इक्ष्वाकु वंश था। इस वंश के जो शासक होते थे वो ब्राह्मण मत को मानते थे, ब्राह्मण धर्म को मानते थे, लेकिन रानियां बौद्ध धर्म को मानती थी। अगला प्रश्न है, दासों और नौकरों की स्थिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला कथन है, मोरलैंड ने India at the death of Akbar में दासता को विस्तारपूर्वक निरूपित किया है, सही है। मोरलैंड की एक पुस्तक है India at the death of Akbar, इसमें इन्होंने दासता के बारे में बताया है, तो ये सही है। बी है, फिरोज शाह तुगलक एकमात्र शासक था जिसने दासों के निर्माण के दासों को निर्माण के उद्देश्य से प्रयुक्त किया था, ये भी सही है। इसने दासों को आ, काम में लगाया था, यानी कारखानों में लगाया था काम करने के लिए, तो ये सही है। फिर सी है, पुर्तगालियों ने व्यापक पैमाने पर दासों के दासों को नियुक्ति की, ये भी सही है। जिद्दा के तीर्थयात्री जहाज दास व्यापार में लिप्त नहीं थे, ये गलत है क्योंकि लिप्त थे।
अकबर ने युद्धबंदियों को दास बनाने की प्रथा को स्वीकृत किया, गलत, बल्कि इस प्रथा को इसने बंद कर दिया था। अकबर ने दास प्रथा को एक प्रकार से समाप्त कर दिया गया था कि युद्ध में जो कोई दास बनाया जाता है तो उसको दास के रूप में नहीं रखा जाएगा। आप देख लेते हैं यहाँ पे व्याख्या। फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में एक लाख अस्सी हज़ार गुलाम थे। गुलामों के लिए एक पृथक विभाग दीवान बंदगान की स्थापना की गई थी। उसने बारह हज़ार गुलामों को शिल्पियों के रूप में कारखाने में काम में लगाया था, यानी काम करने के लिए उनको नियुक्त किया था। और अकबर ने पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। अगला प्रश्न, पुरंदर की संधि सोलह सौ पैंसठ के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो कथन ए है, शिवाजी द्वारा जीते गए पैंतीस किलो में से तेईस किले मुगलों को वापस कर दिए गए, ये सही है। वापस किए गए किलो से प्रतिवर्ष चार लाख होड़ का राजस्व प्राप्त होता था, ये भी सही है। शेष बारह किलो से दो बारह किलो से प्राप्त दो लाख होड़ की वार्षिक आय को शिवाजी के लिए छोड़ दिया गया, ये गलत है। क्योंकि जो बारह किले, देखिए पैंतीस किले थे, पैंतीस किलो में से तेईस किले मुगलों को दिए गए और वहाँ से चार लाख होड़ का वार्षिक आय प्राप्त होता था। और जो बारह किले शिवाजी के पास छोड़े गए उससे दो लाख नहीं बल्कि एक लाख होड़ वर्ष की वार्षिक आय प्राप्त होती थी। तो ये सी वाला गलत हो गया आपका। डी देखते हैं, बीजापुर कोंकण में एक क्षेत्र शिवाजी को प्रदान किया गया, ये सही है। शिवाजी को तीस लाख होड़ किस्तों में मुगलों को देना था, ये गलत है। अब देख लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा व्याख्या। देखिए, मराठा शासक शिवाजी के सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में सूरत की लूट से क्रोधित होकर औरंगजेब ने राजा जयसिंह को शिवाजी के विरुद्ध कार्रवाई के लिए भेजा। तो शिवाजी ने सूरत को कब लूटा? सोलह सौ चौंसठ में, ये याद रखना। और इसी से औरंगजेब जो है वो क्रुद्ध हो गया था, तो उसने जयसिंह को भेजा था शिवाजी के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए। अब जयसिंह ने रायगढ़ को घेर लिया और विवश होकर शिवाजी को 24 जून सोलह सौ पैंसठ को पुरंदर की संधि करनी पड़ी। इसमें शिवाजी ने स्वीकार किया कि वह 40 लाख होड़ तेरह किस्तों में मुगलों को देंगे। तो 40 लाख की बात हुई थी, जबकि यहाँ पे 30 लाख लिखा था, इसलिए गलत हो गया था। कितने देने की बात की थी? 40 लाख होड़ तेरह किस्तों में देंगे और अपने पुत्र संभाजी को मुगल दरबार में भेजेंगे, ये भी स्वीकार किया था। शिवाजी ने 35 किलो में से 23 किलो को मुगलों को सौंप दिया, जिनकी आय चार लाख होड़ प्रतिवर्ष थी, और 12 किलो को अपने पास रखा, जिनकी आय एक लाख होड़ प्रतिवर्ष थी। मध्यकाल में व्यापार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो पहला कथन है, कन्नौज, कड़ा और मानिकपुर से नमक राजधानी लाया जाता था। राजधानी का मतलब दिल्ली, ये गलत है। दूसरा कथन है, पान का पत्ता उत्तर पूर्वी भाग से लाया जाता था, ये भी गलत है।
तीसरा है, दिल्ली को रसद की आपूर्ति काफ़ी दूर के ग्रामीण क्षेत्रों से होती थी, ये सही है। बर्नी ने अलाउद्दीन खिलजी की कृषि एवं मूल्य नियंत्रण उपायों का विस्तारपूर्वक उल्लेख किया, ये भी सही है। और इब्न बतूता से हमें ज्ञात होता है कि मुख्यतः गंगा के तट पर स्थित अमरोहा से अनाज की आपूर्ति होती थी, ये भी सही है। तो ये सही है, यानी सी डी ई आपका सही है। जियाउद्दीन बर्नी ने अपनी पुस्तक तारीख फ़िरोज़ शाही में अलाउद्दीन खिलजी के कृषि एवं मूल्य नियंत्रण के उपाय का विस्तार पूर्वक चर्चा किया है। इब्न बतूता ने अरबी भाषा में रेहला नामक पुस्तक की रचना की। मालवा से पान दिल्ली पहुंचाया जाता था। कहाँ से? मालवा से। जबकि यहाँ क्या लिखा? उत्तरी पूर्वी भाग से, तो ये गलत हो गया। कहाँ से पहुँचाया जाता था? मालवा यानी मध्य भाग से। जबकि कन्नौज से इत्र, शक्कर तथा कड़ा मानिकपुर से चावल, गेहूं एवं शक्कर को राजधानी लाया जाता था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है आपको बताने हैं। पांच कथन दिए हुए हैं। नौसैनिक रेटिंग्स ने 18 फरवरी 1946 को एच I am S तलवार से विरोध प्रारंभ किया, ये सही है। जो नौसैनिक विद्रोह हुआ था 18 फरवरी 1946 को, उसमें सैनिकों ने इस तलवार का प्रयोग किया था। H I M S, H M I S जो भी है, इस तलवार का नाम था। बॉम्बे में नौसैनिक विद्रोह का मुख्य कारण खराब भोजन और नस्लीय भेदभाव था, ये भी सही है, यानी ये भी सही है। अब सी देखिए, नौसैनिक विद्रोह के दौरान बॉम्बे शहर शांत रहा और जनता ने हड़ताल में भाग नहीं लिया, ये गलत है भाई। जब विद्रोह होगा तो शांति रहेगी ही नहीं। डी है, बॉम्बे में शांति स्थापना के लिए एक मराठा बटालियन बुलाई गई थी, ये सही है। कराची में भी हड़ताल फरवरी 1946 में हुई, ये भी सही है। तो ए बी डी ई सही है, आपका सी गलत है। तो ये तो बहुत आसान प्रश्न था। पांचों कथन आपके दिए हुए हैं विद्रोह से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? डॉक्टर वी आर अंबेडकर ने सिडनहैम कॉलेज में एक प्रोफेसर के रूप में पद ग्रहण किया था, सही है। उन्होंने इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना की, सही है। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का ध्वज लाल रंग का था, ये भी सही है। अंबेडकर ने दलित शूद्र पहचान संबंधित गैर आर्यन सिद्धांत का समर्थन नहीं किया, ये भी सही है। अंबेडकर ने 1936 में द एनिहिलेशन ऑफ कास्ट शीर्षक से पुस्तक प्रकाशित की, ये भी सही है। तो इसमें सभी सही हैं, ए बी सी डी और ई सभी सही हैं। अब यहाँ देख लेते हैं थोड़ा सा व्याख्या। देखिए, अंबेडकर जी ने 1936 में अपनी पहली राजनीतिक पार्टी इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी का गठन किया था। इस पार्टी का ध्वज कैसा था? लाल था।
1936 में ही अंबेडकर जी ने एनिहिलेशन ऑफ कास्ट शीर्षक नामक पुस्तक प्रकाशित की और 1942 में शेड्यूल कास्ट फेडरेशन के नाम से एक नए संगठन का भी गठन किया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कलकत्ता स्थित टाउन हॉल में आयोजित एक बैठक में बहिष्कार और स्वदेशी पर प्रस्ताव को अंगीकार किया गया, यानी स्वीकृत किया गया, यह सही है। फिर भी है खुदीराम बोस को 30 अप्रैल 1908 को फांसी दी गई, ये गलत है। अरुणडेल समिति ने अपनी रिपोर्ट लॉर्ड इरविन को प्रस्तुत की, ये भी गलत है। फिर है श्यामजी कृष्ण वर्मा फरवरी 1906 में इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना करते हैं, ये भी सही है, सॉरी गलत है। और लास्ट वाला आपका सही, मदन लाल ढींगरा ने 1 जुलाई 1909 को लंदन में कर्नल वाइली को गोली मारकर हत्या कर दी, तो ये सही है। यानी ए और ई आपका सही है, बाकी बीच के सारे गलत हैं, यानी बी सी डी गलत है आपके। अब देखिए खुदीराम बोस को ग्यारह अगस्त, सॉरी ग्यारह, ये थोड़ा सा यहाँ गलत है, ये अप्रैल नहीं होगा, यहाँ 11 अगस्त को फांसी दी गई थी 1908 को, ये गलत है यहाँ पे आपका बी वाला। और यहाँ पे ये जो होना चाहिए, एक मिनट, यहाँ आपका होना चाहिए 11 अगस्त 1908 को फांसी दी गई थी, ये अप्रैल आपका गलत है। फिर अरुंडेल समिति ने अपनी रिपोर्ट लॉर्ड मिंटो को प्रस्तुत की थी। श्यामजी कृष्ण वर्मा फरवरी 1905 में इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना करते हैं। फिर निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? देखिए कथन और कारक में थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो सकती है क्योंकि इसको आपको पढ़ना अच्छे से पड़ेगा और एग्जाम में यहाँ से प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं इस टाइप के। तो पहला कथन है कॉर्नवालिस के पहुँचने से भी पूर्व 1770 ईस्वी से अलेक्जेंडर डाउ, हेनरी पेटलो और फिलिप फ्रांसिस भूमि कर को स्थायी रूप से निर्धारित कर देने की पैरवी कर रहे थे, ये सही है। फिजियोक्रेटिक विचार संप्रदाय ने देश के अर्थव्यवस्था में कृषि को प्रमुखता दी, ये भी सही है। स्थायी भूमि बंदोबस्त ने सदैव के लिए भूमि का मूल्यांकन किया था, ये भी सही है। स्थायी भूमि बंदोबस्त के अंतर्गत मूल्य मूल्यांकन भ्रष्टाचार की गुंजाइश को कम करेगा, ये भी सही है। मतलब ये कहा गया था कि इसमें भ्रष्टाचार कम होगा, लेकिन हुआ नहीं ऐसा। यह आशा की गई थी कि भूमि बंदोबस्त के अंतर्गत जमींदार भूमि के सुधार में सुधार लाने में निवेश नहीं करेंगे, ये गलत है, क्योंकि आशा की गई थी कि जो ज़मींदार हैं वो सुधार लाने का प्रयास करेंगे, उसमें निवेश करेंगे। तो आपका डी सी बी ए सही है, बाकी ई वाला गलत है आपका।
फिर है निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? वही चीज़, वही प्रश्न है आपका, कथन बदले हुए हैं। पहला है हिंदू उर्दू विवाद 1860 के दशक के आसपास के समय में उत्तर पश्चिमी प्रांतों और अवध में शुरू हुआ, सही है। देखिए क्वेश्चन बहुत कठिन पूछे जा रहे हैं। इस आंदोलन ने अठारह सौ तिरानवे में नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना के साथ अधिक तीव्रता पकड़ी, ये भी सही है। सी देखिए, हिंदी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, इसलिए इसमें संस्कृत शब्दों की बृहत्तर जिंदादिली रहती है, सही है। डी देखिए, उर्दू फारसी लिपि में लिखी जाती है, इसलिए इसमें अधिक फारसी और अरबी शब्द हैं, तो ये भी सही। ए बी सी डी सही है। अब डी दे, ई, ई देखते हैं हम लोग। उत्तर पूर्वी प्रांत की सरकार और अवध में अप्रैल 1900 में एक प्रस्ताव के माध्यम से नागरी के साथ संस्कृत को समान आधिकारिक दर्जा प्रदान किया गया, ये गलत है, तो ई गलत है, बाकी आपका ए बी सी डी सही है। कौन सा कथन सही नहीं, अब आपको यहाँ पे बताना है सही नहीं है। तो दारा शिकोह में उपनिषदों, यहाँ ने होगा, दारा शिकोह ने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया, सही है। यह कार्य, यहाँ कर नहीं होगा कार्य, टाइपिंग मिस्टेक कई जगह हुआ है, यानी कि ये जो उपनिषदों का अनुवाद किया गया फारसी में उसी की बात हो रही है। तो यह कार्य सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में पूर्ण हुआ, ये भी सही है। तो ए बी सही है, जबकि पूछा क्या है, सही नहीं है। तो जो है दारा शिकोह ने 1860 में योग वशिष्ठ के अनुवाद का पर्यवेक्षण किया, ये गलत है। दारा शिकोह का सिर ए अकबर भागवत गीता का फारसी रूपांतरण है, ये भी सही, ये भी गलत है। मजल मज्म अल बहरीन दारा शिकोह की रचना नहीं थी, ये भी गलत है, क्योंकि रचना थी, मज्म अल बहरीन दारा शिकोह की रचना थी। तो यानी कि आपका सी डी ई गलत है, बाकी ए भी सही है। अब यहाँ देख लेते हैं थोड़ा सा हम लोग। दारा शिकोह कादरी संप्रदाय के संत मुल्ला शाह का शिष्य था, तो ये भी पूछा गया कि दारा शिकोह किस सूफी संत संप्रदाय से संबंधित था, कादरी संप्रदाय से। 1656 में उसने योग वशिष्ठ का फारसी अनुवाद करवाया था, 1656 में, लेकिन यहाँ क्या लिखा है 1860, तो इसीलिए गलत था। दारा शिकोह ने काशी के पंडितों के सहयोग से 12 उपनिषदों का सिर अकबर नाम से फारसी अनुवाद करवाया था।
फिर अगला प्रश्न है आपका, कौन सा कथन सही आपको बताना है। शंकराचार्य के द्वारा रचित प्रस्थान त्रयी में उपनिषद, ब्रह्मसूत्र और भगवत गीता शामिल है, सही है। शंकराचार्य मंडन मिश्र के शिष्य थे, ये गलत है। जे ज्येष्ठर मंदिर श्रीनगर में स्थित है, सही है। शंकराचार्य अपने भौतिक विरोधियों द्वारा क्रिप्टो बुद्धिस्ट कहे जाते हैं, ये भी सही है। शंकराचार्य ने मंडन मिश्र के साथ दार्शनिक शास्त्रार्थ किया था, ये भी सही है। तो ए सी डी ई सही है, बाकी आपका जो बी वाला ऑप्शन है ये गलत है। शंकराचार्य मंडन मिश्र के शिष्य नहीं थे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बौद्ध निर्वाण प्राप्त करने हेतु बौद्ध निर्वाण प्राप्त करने हेतु बुद्ध धम्म और संघ नामक त्रिरत्नों में विश्वास करते हैं, तो ये आपका सही है। यानी जो बौद्ध धर्म के मानने वाले लोग हैं ये निर्वाण प्राप्त करने के लिए बुद्ध धर्म और संघ में विश्वास करते हैं, ये सही है। सारिपुत्र और तथागत दोनों भिन्न व्यक्ति हैं, गलत। सारिपुत्र और तथागत ये दोनों एक ही हैं, भिन्न नहीं हैं। फिर सी है, थेरवादी एवं महान महायानवादी बुद्ध की शिक्षाओं को मानते हैं, ये सही है। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश बोधगया में दिया, ये गलत है। अशोक का सिंह स्तंभ शीर्ष पहली बार वाराणसी के नज़दीक स्थित सारनाथ में स्थापित हुआ था, ये सही है। तो ए सी ई सही है और बी डी आपका गलत है। अब देखिए, महात्मा बुद्ध ने अपना सर्वप्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था और इस घटना को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया। भक्ति आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला है, रामानुज ने भक्ति पारक गीत लिखे, भक्ति परख भक्ति परक गीत लिखे और लोगों के बीच भक्ति परख वैष्णव धर्म के प्रसार को प्रेरित किया, ये सही है। बी है, बासव ने ब्राह्मण विरोधी लिंगायत आंदोलन को बढ़ावा देने के लिए तांत्रिक कर्म एवं मंदिर अनुष्ठान की वकालत की, सही है। सी है, वल्लभाचार्य ने कृष्ण भक्ति की महत्ता हेतु जागरूकता उत्पन्न की, सही है। रामादास ने विष्णु के रामावतार के रूप में उनकी पूजा को लोकप्रिय बनाया, सही है। नामदेव बंगाल के प्रसिद्ध संत थे, गलत है, क्योंकि नामदेव बंगाल के नहीं महाराष्ट्र के थे। व्याख्या देख लेते हैं थोड़ा सा। प्रसिद्ध वैष्णव आचार्य रामानुज 1017 से एक ग्यारह सौ सैंतीस तक ये रहे। ये विशिष्टाद्वैतवाद मत के संस्थापक थे रामानुज, और वल्लभाचार्य शुद्धाद्वैतवाद मत के संस्थापक थे। रामदास महाराष्ट्र से संबंधित थे, नामदेव भी महाराष्ट्र से संबंधित थे, और बासव कलचुरी राजा के दरबार में मंत्री थे।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? रानी जिंदन की बनारस में कैदी के रूप में रखा गया। रानी जिंदन को बनारस में कैदी के रूप में रखा गया, सही है। रानी जिंदन ने नेपाल के राजा से उसे आश्रय देने की प्रार्थना की थी, ये भी सही है। दिलीप सिंह ने अठारह सौ तिरपन में ईसाई धर्म को अपनाया था, सही है। दिलीप सिंह ने ईसाई धर्म को त्याग दिया था और सिख आस्था को पुनः अपना लिया था, ये भी सही है। दिलीप सिंह की मृत्यु लंदन में हुई, ये गलत है। व्याख्या देख लेते हैं। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध का अंत लाहौर की संधि 9 मार्च 1846 के साथ हुआ। नहीं, प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845-46 में हुआ था और लाहौर की संधि के द्वारा समाप्त हुआ। लाहौर की संधि कब हुई? 9 मार्च उन्नीस अठारह सौ छियालीस को। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध अड़तालीस उनचास में हुआ था। डलहौजी ने अठारह सौ उनचास में पंजाब का विलय ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया और रानी जिंदल, रानी जिंदन को बनारस में कैदी के रूप में रखने का आदेश दिया, जहां से भागकर रानी नेपाल चली गई। वहां के राजा से आश्रय मांगने लगी। दिलीप सिंह की मृत्यु फ्रांस में हुई थी। तो ये मैंने व्याख्या बता दी। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे ए बी सी डी सही है, ई गलत था, क्योंकि मृत्यु कहाँ हुई थी? फ्रांस में हुई थी, ना कि लंदन में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वही चीज़ है, केवल ए बी डी सही है। यहाँ पे आप देख लीजिए, फिर अब पढ़ते हैं। तो वासुदेव बलवंत फड़के ने पंद्रह वर्ष से भी अधिक समय तक कमिसेरियट यानी सैन्य लेखा विभाग में कार्य किया, ये सही है। बलवंत फड़के का पक्का मानना था कि भारत की दुर्दशा विदेशी शासन का परिणाम है, ये भी सही है। फड़के को अंडमान जेल में भेजा गया, गलत है। फड़के अपने लक्ष्य के प्रति धांगड़ों की नीति से प्रभावित है, ये भी सही है। फड़के ने आत्मकथा का लेखन नहीं किया, ये गलत है। तो ए बी डी सही है आपका। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ए है, बेंटिक ने 1834 में चाय समिति का प्रस्ताव रखा था, सही है। बंगाल के ग्लस्टर के किले पर प्रथम कॉफ़ी कृषि प्रारंभ की गई, सही है। मिंडन ने कहा कि फ्रांकोइस ग्रैंड ने बंगाल में प्रथम इंडिगो फैक्ट्री को शुरू किया था, ये गलत है। 1870 में जब बंगाल में बैली मिल की स्थापना की गई तब से मशीन निर्मित कागज़ के उत्पादन का प्रारंभ हुआ, ये सही है आपका। ई है, मेजर एंड्रयू डंकन ने 1808 में सलेम, सलेम यहाँ होगा सलेम इस्पात की गुणवत्ता के बारे में मद्रास सरकार का ध्यान आकर्षित किया, यह गलत है। व्याख्या इधर दी हुई है।
तो आपका इसमें गलत कौन कौन सा? ए बी डी, ये आपका सही है। बाकी आपका जो गलत है वो है सी गलत है और ई गलत है, यानी कि मिंडन वाला गलत है और मेजर एंड्रयू वाला। अब देखते हैं यहाँ पे मेजर डब्ल्यू सी लेनन ने 1808 में सलेम इस्पात की गुणवत्ता के बारे में मद्रास सरकार का ध्यान आकर्षित किया था। तो किसने आकर्षित किया था? डब्ल्यू सी लेनन ने। जबकि यहाँ क्या लिखा है? मेजर एंड्रयू डंकन, तो इसीलिए गलत हो गया। फिर है मिंडन विल्सन ने अपनी पुस्तक बिहार में नीलह कोठियों का इतिहास, इसमें इन्होंने लिखा है कि मिस्टर बोनार्ड ने 1777 में कलकत्ता में नील फैक्ट्रियों को प्रारंभ किया। तो कलकत्ता में नील फैक्ट्री को किसने प्रारंभ किया? मिस्टर बोनार्ड ने। जबकि यहाँ क्या लिखा है? फ्रैंकोइस ग्रैंड ने, इसलिए ये भी गलत था। तो सी और ई गलत था। निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? भारतीय सिनेमेटोग्राफ अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर में उन्नीस सौ अठारह में पारित हुआ, सही है। 1920 में चार नगरों बम्बई, कलकत्ता, मद्रास और रंगून में सेंसर बोर्ड स्थापित किया गया, सही है। नाटकीय प्रस्तुति अधिनियम 1878 में पारित किया गया, गलत है। 1927 में लाहौर में सेंसर बोर्ड की स्थापना की गई, सही है। टीपी कॉनोर ने ब्रिटिश फिल्म सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में कार्य किया, ये भी सही है। तो आपका सिर्फ एक ऑप्शन गलत है, सी वाला। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए कथन कारक बहुत ही ज़्यादा पूछे पूछे जाने लगे हैं, खासकर 2015 के बाद से। अगर 2015 के पेपर आप सॉल्व करेंगे तो देखेंगे वहाँ पे कथन और कारक से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जाते थे। लेकिन उसके बाद पेपर का लेवल थोड़ा बढ़ गया है, हाई हो गया है। कौन सा कथन सही आपको बताना है। ए है भारत में 1926 में राष्ट्रीय महिला परिषद का गठन किया गया, गलत। राष्ट्रीय महिला परिषद के प्रारंभिक वर्षों में मुख्य प्रेरणा लेडी मे, मेहरीबाई टाटा बनी रही थी, सही है। फिर सी है अखिल भारतीय महिला सम्मेलन 1928 में अस्तित्व में आया, गलत। अखिल भारतीय महिला सम्मेलन प्रारंभ में महिला शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक गैर राजनीतिक निकाय था, सही। और अखिल भारतीय महिला सम्मेलन बाद में राष्ट्रीय राजनीति में सम्मिलित हुआ और महिलाओं के सभी प्रकार के अधिकारों के लिए लॉबिंग की, ये भी सही है। बी डी ई सही है आपका, और सी और जो है आपका डी, सॉरी सी, सी गलत है, ए गलत है। ये देखिए भारत में राष्ट्रीय महिला परिषद की स्थापना 1925 में की गई और अखिल भारतीय महिला सम्मेलन 1927 में अस्तित्व में आया।
कौन सा कथन सही है? यूरोपीय व्यापार संघ ने 1921 में एसोसिएटेड चैम्बर ऑफ कॉमर्स नामक एक शीर्ष निकाय गठित किया, सही है। भारतीय पूंजीपतियों ने अपने स्वयं के संगठन फिक्की 1927 में गठित किया, ये भी सही है। मार्च 1931 में कपास संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत कपास पर शुल्क 11% से घटा बढ़ाकर 15% किया गया, लेकिन यह गैर ब्रिटिश वस्तु तक सीमित था, ये गलत है। कपास पर शुल्कों में वृद्धि लंकाशायर के अनुकूल थी, ये सही है। भारतीय उद्योगपतियों और राष्ट्रवादियों ने सांप्रदायिक वरीयता का विरोध किया था, उनमें से अनेक ने विधानसभा से त्यागपत्र दे दिया, जिसमें बिरला और पुरुषोत्तम दास ठाकुर भी शामिल थे, ये भी सही है। तो इसमें आपका सी गलत है। अब सुमेलित करना है, एक तरफ लेखक दिए हुए हैं, दूसरी तरफ उनकी पुस्तकें हैं, तो इसको मैंने पहले से ही सुमेलित कर रखा है, आपको सिर्फ पढ़ना है। एच सी राय चौधरी की पुस्तक है the history and the culture of Indian people भाग दो। A L Basam a cultural history of India, R K Mukherjee Chandragupta Maurya and his times, Kapila Vatsyayan the square and the circle of the Indian art. फिर सुमेलित कीजिए तो दर्श पौर्णमासम मतलब क्या है इसका? पूर्णमासी एवं अवस्या के समय किया जाने वाला यज्ञ, इसको बोलते हैं दर्श पौर्णमासम। अग्न्याधेय का मतलब क्या है? पवित्र अग्नि की स्थापना। आग्रयण का मतलब क्या है? पहले फसल की कटाई पर नैवेद्य अर्पण। और चतुर्मास्य का मतलब है तीन ऋतुओं में प्रत्येक के प्रारंभ में किया जाने वाला यज्ञ, यानी तीन ऋतुएं होती हैं, जाड़ा, गर्मी, वर्षा, तो प्रत्येक ऋतु के प्रारंभ में जो यज्ञ किया जाता है उसको चातुर्मास्य बोलते हैं। सही सुमेलित कीजिए। दयानंद सरस्वती गौकर्णा निधि से संबंधित हैं। गोपाल हरि देशमुख शतपत्र सीरीज से, विष्णु कृष्णा चिपलू चिपलूनकर निबंधमाला से और M G Ranade note on the growth of Marathi literature से संबंधित है। सही सुमिलित कीजिए। घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में हुआ, दादरा का युद्ध पंद्रह सौ बत्तीस में, सूरजगढ़ का युद्ध पंद्रह सौ चौंतीस में और गौड़ का युद्ध पंद्रह सौ सैंतीस में। तो इसको आपको क्रम से भी दे सकता है कि क्रम से लगाइए। तो घाघरा का युद्ध हुआ था सबसे पहले उनतीस में, फिर दादरा का युद्ध पंद्रह सौ बत्तीस में, चौंतीस में सूरजगढ़ का और सैंतीस में गौड़ का युद्ध। तो क्रम भी यही इसका रहेगा।
सही सुमेलित कीजिए। जमा का मतलब होता है निर्धारित भू राजस्व, हासिल का मतलब होता है वास्तविक संग्रहित राजस्व, माहवार का मतलब मासिक पैमाना और कब्ज का मतलब जमानत राशि। एक तरफ राइटर, दूसरी तरफ उनसे संबंधित कुछ किताबें दी हैं, सुमेलित करना है आपको। कर्नल टॉड की पुस्तक panels and the activities of Rajasthan, G S Ojha भारतीय प्राचीन लिपि माला, श्यामल दास वीर विनोद और रासमाला ए के फोर्ब्स, ए के फोर्ब्स रासमाला, श्यामल दास वीर विनोद। सही सुमेलित कीजिए। पैसरा ये बिहार में स्थित है, भीमबेटका मध्य प्रदेश में, अनंगपुर हरियाणा में, हुसंगी कर्नाटक में। सुमेलित करना है। चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे से संबंधित कौन सा प्रावधान है? वैधानिक आधार पर नगर पालिकाएं संस्थाएं। फिर है शाही सेना स्वच्छता आयोग की रिपोर्ट अठारह सौ अड़सठ में क्या कहा गया? नगर पालिका संस्थाओं के विकास को बढ़ावा देना। भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ में कौन सा प्रावधान था? विधायी हस्तांतरण की नीति को प्रारंभ करना। और बंगाल जिला बोर्ड अधिकार अधिनियम अधिभार अधिनियम अठारह सौ इकहत्तर में कहा गया ग्रामीण बंगाल में स्थानीय सरकार के प्रावधान की दिशा में प्रथम कदम। तो एक तरफ प्रावधान दिए हुए हैं, दूसरी तरफ अधिनियम दिए हुए हैं। सही सुमेलित करना है। अब देखिए लियोनार्ड ए गार्डन, इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी? इन्होंने लिखी है brothers against the Raj, a biography of Indian nationalist Sharad and Subhash Chandra Bose. ये इनकी पुस्तक है। थोड़ा सा कठिन हो जाता है ये सारी चीज़ें। किट्टी कुर्ती ने लिखी है Subhash Chandra Bose as I knew him, as I knew him, यहाँ हिम होगा। शिशिर के बोस एट एड, इन्होंने लिखा है a beacon across India, a biography of Subhash Chandra Bose. Krishna Bose ने लिखा है इति, इतिहासेर संधाने, यानी इन सर्च ऑफ हिस्ट्री। फिर से आपको सही सुमिलित के लिए बोला है। तो पुरुष अपने काल में अपने पिता की तुलना में अधिक सदस्य होते हैं। ये है अरब कहावत है। अतीत एक विदेशी क्षेत्र है जहाँ में चीज़ों को अलग से करते हैं। एल पी हार्टले। इतिहास की एक पृष्ठ तर्कशास्त्र के एक महत्वपूर्ण खंड जैसा है। ओलिवर वेंडल होम्स। और सभी नागरिकों हम इतिहास से बच नहीं सकते, ये कहा अब्राहम लिंकन। तो एक तरफ कथन दिया है, दूसरी तरफ उससे संबंधित कुछ लोग या तथ्य दिए हुए हैं। अगला प्रश्न है, किसने कृष्णा से अटक तक अटक तक मराठा के विस्तार की नीति का अनुसरण किया था? तो बाजीराव प्रथम ने कहा था कि जो है मराठा साम्राज्य कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए, कृष्णा से अटक तक। और इसका शासनकाल कब से कब तक था? 1720 से 1740। उसके समय में 1728 में मुंगी शिवगांव की संधि हुई, 1731 में वारना की संधि और 1738 में दुरई सराय की संधि। तो ये संधियाँ भी आपको याद रखनी है, मैंने फैक्ट के तौर पर इसको दे दिया है। वारना की संधि 1731 में, दुरई सराय की संधि 1738 में और मुंगी शिवगांव की संधि 1728 में। किसके समय में हुई? बाजीराव प्रथम के समय में। महादजी सिंधिया की मृत्यु कब हुई? सत्रह सौ चौरानवे में। महादजी सिंधिया की मृत्यु के बाद उसका भतीजा दौलत राव सिंधिया उत्तराधिकारी बना। नीचे दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सत्य है। कथन यह है, दक्षिणी पूर्वी एशिया पर भारतीय संस्कृति का प्रभाव बिल्कुल नहीं था, यह गलत है। कथन बी है, शिव भगवान को समर्पित अनेक मंदिर जावा के डियांग पठार पर पाए जा सकते हैं, यह सही है। तो कथन ए असत्य है, बी सत्य है। फिर वही है, दो कथन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सत्य है। कथन ए है, अशोक के पांचवें स्तंभ लेख से उन जानवरों की सूची प्राप्त होती है जिन्हें कभी किसी स्थिति में मारा नहीं जा सकता, यह सही है। कथन बी है, अशोक ने इस पर विचार किया कि वे जानवर जो ना तो मारे जा सकते हैं ना ही खाने योग्य हैं, उन्हें नहीं मारा जाना चाहिए। तो ए बी दोनों सही हैं और बी ए की सही व्याख्या है। दो कथन दिए गए हैं, बताना कौन सा सत्य है। कथन ए है, अभिलेख इतिहास के बहुत महत्वपूर्ण स्रोत हैं, सही है। कथन बी है, अशोक का इतिहास अभिलेख से ही हमें ज्ञात होता है, ये भी सही है। तो दोनों कथन सही है और बी ए की सही व्याख्या है। नीचे दो कथन दिए गए हैं, बताना है कौन सा सत्य है। कथन ए है, राजा राम मोहन राय मुख्य रूप से उपयोगितावादी महत्व के कारण अन्य विश्व के संभावित अस्तित्व को मानने को तैयार थे, सही है। कथन बी है, राजा राम मोहन राय ने दर्शाया कि सती प्रथा को धार्मिक स्वीकृति नहीं प्राप्त है, ये भी सही है। तो कथन ए बी दोनों सही है, बी ए की सही व्याख्या है। मुगल सम्राट महादजी सिंधिया को किस उपाधि से सम्मानित किया गया था? वकील मुतलक, यानी मुगल सम्राट द्वारा महादजी सिंधिया को वकील मुतलक के पद पर नियुक्त किया गया था और इसकी उपाधि भी दी गई थी।
सालबाई की संधि कब हुई? सालबाई की संधि 17 मई 1782 को हुई। अंग्रेजों और मराठों के मध्य किसके सहयोग से? महादजी सिंधिया के प्रयास से। 17 मई 1782 को सालबाई की संधि। इसके तहत सालसेट और एलिफेंटा अंग्रेजों को प्राप्त हो गया। अंग्रेजों ने रघुनाथ राव का पक्ष त्याग दिया। सिंधिया को यमुना नदी के पश्चिम की अपनी समस्त भूमि वापस प्राप्त हो गई। किस पेशवा के शासन के दौरान मराठा राज कटक से अटक तक अपने प्रादेशिक विस्तार के पराकाष्ठा पर था? तो पेशवा बालाजी बाजीराव के समय 1740 से इकसठ तक। देखिए कहाँ से कहाँ तक? कटक से अटक तक। और कृष्णा से अटक तक किसने कहा था? तो मैंने आपको बताया था बाजीराव प्रथम ने। तो दोनों याद रखना, बेजवा पेशवा बाजीराव, पेशवा बालाजी बाजीराव 1740 से इकसठ तक था और सिंधखेड़ के युद्ध में निजाम को पराजित किया था सत्रह सौ सत्तावन में। राणा अमर सिंह को राजी करने के लिए भेजे गए व्यक्तियों को क्रम से व्यवस्थित कीजिए। ये मुगल सम्राटों के द्वारा इनको भेजा गया था राजा अमर, राणा अमर सिंह से संधि करने के लिए, उनको राजी करने के लिए। तो सबसे पहले भेजा गया था राजकुमार सलीम को, यानी जहांगीर को भेजा। अकबर ने सबसे पहले किसको भेजा था? सलीम को भेजा गया। फिर 1605 में राजकुमार परवेज को भेजा गया। फिर महाबत खान गया 1608 में, अब्दुल्ला खान गया 1609 में और खुर्रम यानी शाहजहाँ गया 1613 में। तो ये राजा अमर सिंह से मिलने के लिए इतने लोग गए थे क्रम से। अब ये जो सलीम गया था ये अकबर के समय में गया था, तो इसलिए इसको सबसे पहले रखा गया, क्योंकि 1605 से पहले ही गया था, क्योंकि 1605 में अकबर की डेथ हो गई थी तो उसके पहले ही सलीम गया था। फिर आपको क्रम से व्यवस्थित करना है। बैंकॉक में भारतीय स्वतंत्रता लीग की घोषणा कब की गई? 1942 में। जापान द्वारा पर्ल हार्बर में अमेरिकी नौसैनिक अड्डे पर आक्रमण 6 दिसंबर 1941 को। अटलांटिक चार्टर 16 अगस्त 1941, सॉरी 14 अगस्त 1941 और 16,300 सैनिकों के साथ आईएनए के प्रथम डिवीजन का गठन कब किया गया? 1 सितंबर 1942। आईएनए की बटालियन ने माडोक पर कब्जा कब किया? मई 1944। तो इसका सही क्रम यहाँ पे मैंने लिख दिया है सी बी ए डी ए। सबसे पहले सी होगा 1 सितंबर 1942, फिर बी होगा 6 दिसंबर 1941, फिर ए 1942, यहाँ पे पहले होना चाहिए बी। ये क्रम आप देख लीजिए, क्रम थोड़ा सा इधर लिखा, सबसे पहले ये होगा, फिर जो है कि सबसे पहले सी होना चाहिए, अटलांटिक चार्टर, ये 14 अगस्त 1941 को हुआ था, 14 अगस्त को। फिर बी, ये 6 दिसंबर 1941 को, फिर ए 1942 और फिर ये डी और सबसे लास्ट में ई होना चाहिए। तो ये इसका क्रम सही लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था। फिर से क्रम से इसको लगाना है तो आप ये देख लीजिए, एनी बेसेंट ने बनारस में केंद्रीय हिंदू महाविद्यालय की आधारशिला कब रखी? अठारह सौ अट्ठानवे में। थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय भारत के अडियार में कब स्थानांतरित किया गया? अठारह सौ बयासी में। हरिद्वार में गुरुकुल पाठशाला की स्थापना 1902 में। स्वामी विवेकानंद द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे में। लाहौर में आंग्ल वैदिक विचार संप्रदाय की स्थापना अठारह सौ छियासी में। तो B E D A C ये आपका क्रम होगा, देख लीजिएगा आप लोग। फिर है क्रम से व्यवस्थित कीजिए, वही चीज़ें हैं, फिर आपको पढ़ना पड़ेगा। बाल गंगाधर तिलक पर मुकदमा चलाया गया, उन्हें चार साल की जेल की सज़ा सुनाई गई अठारह सौ बयासी में, तो ये सबसे पहले होगा। फिर डी है, तो डी देखते हैं हम लोग। तिलक द्वारा उनके समूह ने रानाडे और गोखले को पुणे सार्वजनिक सभा के नियंत्रण से हटा दिया अठारह सौ पंचानवे में, यानी बयासी के बाद पंचानवे आ गया। फिर है सी, अब सी देखते हैं, तिलक को अठारह माह के लिए जेल भेजा गया सत्तानवे में, यानी बयासी पंचानवे सत्तानवे, A B sorry A D C. अब ई है तो ई देख लेते हैं कब हुआ। नरमपंथियों ने मद्रास के कांग्रेस सत्र में तिलक के आत्म बलिदान की भावना की सराहना की प्रस्तावना रखने के और तिलक के प्रशंसकों के प्रयास को विफल कर दिया, तो ये अठारह सौ अट्ठानवे में हुआ, यानी बयासी पंचानवे सत्तानवे अट्ठानवे। और लास्ट में है आपका बी, कांग्रेस के लखनऊ सत्र में गवर्नर संघुरसट के बॉम्बे प्रशासन की निंदा करने वाला तिलक द्वारा प्रस्ताव रखने के प्रयास को रोक दिया गया अठारह सौ निन्यानवे में। तो प्रश्न आप देखिए कितना डीप पूछता है, बहुत ज़्यादा डीप। क्रम से व्यवस्थित करना है, ए ई बी सी डी। तो सबसे पहले ए देखते हैं, अलेक्जेंडर रीड रैयतवाड़ी व्यवस्था को कब प्रारंभ करता है? सत्रह सौ बानवे में। फिर है ई, तो थॉमस मुनरो ने सत्ता सत्तांतरित जिलों के भूमि राजस्व का प्रभार ग्रहण करने को कहा गया अठारह सौ एक में।
फिर बी है, जी विंगेट और एच ई गोल्ड स्मिथ ने बॉम्बे सर्वे सिस्टम का विचार प्रदान किया 1835 में। फिर सी है मद्रास यातना आयोग 1855 में और सिविल संहिता प्रारंभ की गई 1882 में। तो ये आपका क्रम होगा। फिर ये सारी चीज़ें क्रम से ही व्यवस्थित करनी है आपको। Film Rita, sorry film Sita Venice फिल्मोत्सव में प्रदर्शित की गई प्रथम भारतीय फिल्म थी 1934 में, ये सही है, यानी कि पहले ए होगा 34। फिर फिल्म अछूत कन्या का रिलीज़ होना ये 1936 में हुआ, ये भी तो ए बी हो गया। अब डी देखिए, तीसरे नंबर पे डी आएगा। फिल्म संत तुकाराम को सी सिनेमेटोग्राफी कला की पांचवी अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी वेनिस में पहली बार तीन श्रेष्ठ फिल्मों में रैंक प्रदान की गई सैंतीस में, तो यानी चौंतीस छत्तीस सैंतीस हो गया आपका। फिर ई है फिल्म औरत, जो फिल्म मदर इंडिया की कहानी की तर्ज पर रिलीज हुई थी 1940 में, और गीत दूर हटो दुनिया वालों को फिल्म किस्मत में दर्शाया गया 1943 में। तो ये आपका जो है क्रम हो गया। फिर से आपको क्रम से ही व्यवस्थित करना है। डी, सबसे पहले डी आएगा। अजातशत्रु का लिच्छवियों से युद्ध कब हुआ? चार सौ चौरासी ईसा पूर्व से चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। फिर ई आएगा सिकंदर एवं पोरस के मध्य युद्ध तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व। फिर ए आएगा सिकंदर की मृत्यु तीन सौ चौबीस ईसा पूर्व। फिर सी आएगा अशोक का राज्याभिषेक दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व होगा यहाँ पे। फिर गौतमी पुत्र नहपान को हराया एवं उसकी हत्या एक सौ चौबीस ईस्वी। तो ये आपका होगा D E A C B. क्रम से व्यवस्थित कीजिए। सबसे पहले बी आएगा, साहू को राजा बनाया गया 1708 में। फिर ए आएगा, बंदा बहादुर के नेतृत्व में सिख विद्रोह सोलह सत्रह सौ नौ में। फिर डी आएगा, बहादुर शाह की मृत्यु 1712 में। सी आएगा इसके बाद जयसिंह को मालवा का गवर्नर नियुक्त किया गया जहानदार शाह के समय। ये सी आए। फिर लास्ट में आएगा अजीत सिंह को गुजरात का गवर्नर नियुक्त किया गया जहानदार शाह के समय। ये तेरह सत्रह सौ तेरह ईस्वी के आसपास की बात है। तो ये ये आएगा आपका। घटनाओं को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी प्राप्त हुई सत्रह सौ पैंसठ में सबसे पहले आएगा। फिर आएगा द्वैध शासन की स्थापना, सॉरी द्वैध शासन का समाप्ति या समापन सत्रह सौ बहत्तर में। फिर सी आएगा रेगुलेटिंग एक्ट तिहत्तर में। फिर बी आएगा बंगाल में दस वर्षीय बंदोबस्त सत्रह सौ नब्बे में और सूरत के बंदरगाह का अधिग्रहण सत्रह सौ निन्यानवे में।
फिर आपका जो है कि लास्ट प्रश्न है आज का, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, आपको बताना है कौन सा सही है। तो यहाँ देख लीजिए ए सी डी सही है। ए सही है, पी वी काने ने धर्मशास्त्र का इतिहास लिखा। फिर सी देख लीजिए, वाल्मीकि रामायण सात कांडों में विभाजित है, ये भी सही है। और डी है आर पी कंगाले ने कौटिल्य के अर्थशास्त्र का अंग्रेजी में अनुवाद किया, ये सही है। तो ए सी डी सही है। अब बी और डी गलत है, इसको सॉरी बी और ई गलत है, इसको देख लेते हैं। देखिए विलियम जॉन्स ने मनुस्मृति का अनुवाद फारसी में किया, गलत है। महाभारत का समालोचनात्मक संस्करण बड़ौदा ओरिएंटल इंस्टीट्यूट से प्रकाशित हुआ था, ये भी गलत है। अब यहाँ देखिए बी एस सुकथंकर के नेतृत्व में महाभारत का समालोचनात्मक संस्करण तैयार किया गया। विलियम जोन्स ने मनुस्मृति का अनुवाद अंग्रेजी भाषा में किया था। तो ये इसकी व्याख्या हो गई जो यहाँ पे गलत थे। देखिए ये फारसी नहीं होगा, यहाँ पे अंग्रेजी होगा। और ये जो बी है आ, संस्करण जो है समालोच महाभारत का समालोचनात्मक संस्करण बड़ौदा ओरिएंटल इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट से प्रकाशित हुआ था, ये भी आपका गलत है, क्योंकि बी एस सुकथंकर के नेतृत्व में इसका संस्करण तैयार किया गया था। तो ये लगभग सौ के आसपास क्वेश्चंस थे, कई जगह टाइपिंग मिस्टेक थी तो मैंने उसको बता भी दिया है। और अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट है तो आप सर्च कर सकते हैं, त्रुटि के लिए क्षमा चाहते हैं। बाकी हम लोग ऐसे क्वेश्चंस करते रहेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि अब कम से कम क्वेश्चन रखूं, क्योंकि सौ क्वेश्चन से ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि क्वेश्चन जो रहते हैं थोड़े कठिन रहते हैं और आप देखते हैं कि इसमें मिलान करने वाले आते हैं तो कई सारे मिलान वाले आ जाते हैं, क्रम से आते हैं तो लगातार क्रम से ही वो आते रहते हैं, तो ये थोड़ा कठिन हो जाता है, इसलिए तीस से पैंतीस क्वेश्चन एनफ होगा। तो अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।